बात आती है यहाँ पे plant kingdom के बारे में कि आखिर हर्षित सर ये चीज क्या है। आ जाओ जाओ। तो जब हम आउटर और इंटरनल दोनों की बात करने लग गए तो हम नेचुरल Classification सिस्टम पे आ गए। एंथ्रीडिया का मतलब होता है मेल और आर्किगोनिया का मतलब होता है female. Everybody is just literally the rating the theory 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 and I know very well, और आप भी शायद जानते हो थ्योरी को अगर डायग्राम से क्लियर कर दिया जाए तो डायग्राम कभी नहीं भूलोगे। होमोस्पोरस वो होते हैं जिसमें दोनों टाइप के स्पोर होते हैं और हेटेरोस्पोरस वो होते हैं जिसमें दोनों टाइप के स्पोर नहीं होते। जब मेल और फीमेल गैमेट्स एक जैसे हो तो आइसोगेमस, मेल और फीमेल गैमेट स्ट्रक्चरली डिसिमिलर हो तो एनाइसोगेमस, मेल छोटा और मोटाइल और फीमेल बड़ी और नॉन मोटाइल हो उसे हम बोलते हैं ऊगेमस। नीचे गैमेटोफाइटिक ऊपर स्पोरोफाइटिक, यानी कि sporophytic depend on gametophytic. So hello my dear friends, कैसे हैं आप सब? बहुत ही अच्छे होंगे। हमेशा की तरह मैं Harshit Thakuria PW से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और दोस्तों थैंक यू सो मच इतना अच्छा रिस्पांस देने के लिए। सबसे बड़ी खास बात तो हमने अभी तक कुछ चैप्टर कंप्लीट कर लिए हैं, मगर अब हम आगे एक दो चैप्टर के ऊपर और चल रहे हैं जो बड़े ही खास है, बड़े ही शानदार है, मतलब मजा तो हम मचाने वाले हैं। दोस्तों एग्जैक्टली अगर इस चैप्टर के बारे में कही जाए बात तो बात है plant kingdom के बारे में। हर कोई लगभग ये इस चैप्टर में एक ही चीज कहता है कि भैया इसको रटना पड़ेगा, भैया इस चैप्टर को तो याद कर लो, भैया इस चैप्टर का को ऐसे है, ये ऐसे है, ये ऐसे ही करना पड़ेगा। मगर दोस्तों मेरे ख्याल से आप ये वाली बात अच्छे से समझ सकते हैं कि अगर, अगर हम plant kingdom को भी बहुत ही अच्छे से कंप्लीट कर ले तो भैया कहना ही क्या है। पता है कई बार ऐसी बातें होती है, कई बार ऐसी बात होती है कि हर्षित सर सच में सच में क्या कोई ऐसा तरीका है कि इस चैप्टर को भी हम डायग्राम के बेस पे समझ सकते हैं? क्योंकि आपने हमेशा हमसे एक ही बात कही है कि हम, मैं कोई भी चीज, हर्षित सर आपने ये बात बोली थी हमसे कि मैं कोई भी चीज आपको डायग्राम के बेस पे समझा सकता हूं। दोस्तों बिल्कुल मैं आपको कोई भी चीज डायग्राम के बेस पे ही समझाने वाला हूं। यहां भी मतलब एग्जैक्टली मजा तो आपको आने वाला है, ठीक है। तो लेक्चर की शुरुआत करते हैं, उससे पहले एक प्यारा सा शेर, एक प्यारा सा शेर अर्ज किया है कि तेरे जाने के बाद जो मैं रह जाऊंगा, कि तेरे जाने के बाद जो मैं रह जाऊंगा वो मुझसे तो नहीं संभलता, इसलिए पत्थर कर लिया है इस दिल को जो अब किसी के लिए नहीं पिघलता। वाह वाह वाह, क्या बात है बेटा, शुरुआत अच्छी होनी चाहिए। तो चलो एक दिल टूटा शेर ही सही, क्या फर्क पड़ता है। मगर बात आती है यहाँ पे plant kingdom के बारे में कि आखिर हर्षित सर ये चीज क्या है। आ जाओ जरा बेटा, सबसे पहली बात तो आप लोग plant kingdom के बारे में कुछ बेसिक पॉइंट तो जानते ही हो। जैसे पहला पॉइंट आप plant kingdom के बारे में जानते हो कि जो प्लांट होता है वो होता है यूकैरियोटिक, जो प्लांट होता है वो होता है मल्टीसेलुलर, जो प्लांट होता है वो कंटेन करता है क्लोरोप्लास्ट और क्लोरोप्लास्ट के अंदर प्रेजेंट होता है क्लोरोफिल। बोलो बात सही है। और जो प्लांट होता है ये कहीं ना कहीं फोटोसिंथेटिक करता है, यानी कि फोटोसिंथेसिस कर सकता है।
लगभग हमने सारे पॉइंट PLANT KINGDOM के बारे में यहां तक डिस्कस कर लिए थे, मतलब हम लोग जानते ही हैं, तो डिस्कस क्या करने। बेटा PLANT KINGDOM के बारे में बात की जाए तो देखो अर्थ के ऊपर अगर चीजें कब बताई जा रही थी ना, तो बेटा सबसे पहली चीज तो आती है टेक्सोनॉमी, मतलब Classification, कि आखिर कैसे हमने Classification किया। बेटा देखो सीधी सी बात है, सीधा सीधा फाइव जी तो आया नहीं, उससे पहले फोर जी आया होगा, उससे पहले थ्री जी आया होगा, उससे पहले टू जी आया होगा, उससे पहले जी आया होगा। जी मतलब ये इंटरनेट जो ऐसे ऐसे करके घूमता है। मगर यहाँ पे सबसे बड़ी खास बात यह कि हर्षित सर जरा एक बात तो बताओ। मैंने कहा क्या, क्या इस चीज को समझने का भी कोई तरीका है? बिल्कुल है दोस्तों। देखो सबसे पहले अगर Classification की बात की जाए तो दुनिया को इतनी नॉलेज तो थी नहीं, तो जब दुनिया को इतनी नॉलेज नहीं थी तो उन्होंने कहा भैया Classification का कोई अच्छा तरीका तो हमारे पास होना चाहिए। और सब लोगों ने Classification का फिर जो तरीका निकाला, that method is called the artificial classification system. और दोस्तों इसको किसी और ने नहीं, उसी इंसान ने बनाया था जिस इंसान को तुम बहुत अच्छे से जानते हो। And that name of scientist is the Carolus Linnaeus. Carolus Linnaeus, Carl van Niel इसका पूरा नाम है। मगर आप लोगों को पता होगा इसने सबसे पहले खुद के ऊपर ही बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर को एक्सपेरिमेंट कर लिया। इन्होंने बोला कि भाई साहब बहुत बड़ी बात है, हम आर्टिफिशियल सिस्टम के बारे में चलते हैं। मगर दोस्तों आर्टिफिशियल सिस्टम तो आर्टिफिशियल था, आर्टिफिशियल को कब तक मानते हैं? दोस्तों बायोलॉजी कहती है कि और प्रैक्टिकल और एक्सपेरिमेंट करो भाई साहब, सीधी सी बात है, माइक्रोस्कोप लेके आओ, चाहे पूरा का पूरा एक्सपेरिमेंट यहीं कर दो, मगर हमें तो रिजल्ट चाहिए। और रिजल्ट करने के बाद जो दूसरे साइंटिस्ट की है वो है नेचुरल। नेचुरल Classification सिस्टम जिस साइंटिस्ट ने दिए थे वो दिया था बेंथम और हुकर ने। मगर दोस्तों सबसे बड़ी बात, इनसे भी बहुत सारी गलतियां हो गई, प्रॉपर तरीके से Classification ये भी नहीं कर पाए। तो दोस्तों एक चीज की हमेशा से कमी थी, और वो चीज जो हमेशा से कमी थी, देखो एक्चुअली क्या होता है बायोलॉजी में सबसे पहले हम लोग आउटर कैरेक्टर की बात करते थे, मगर उसके बाद हम इंटरनल कैरेक्टर की बात करने लग गए। आप कहोगे हर्षित सर इसका मतलब जरा थोड़ा सा समझा दो। बेटा हम लोग आउटर कैरेक्टर की बात कर रहे थे कि कोई चीज बाहर से देखती है तो हमें पता लग जाता है कि वो कैसे चलती होगी, this is the outer character. मगर आप सभी लोगों को पता है कि चीजों को बाहर से देखने के बाद उसका हंड्रेड परसेंट रिजल्ट हम लोग नहीं निकाल सकते, तो हमने आउटर कैरेक्टर को छोड़ दिया, हमने कहा चलो इंटरनल पे चलते हैं। तो जब हम आउटर और इंटरनल दोनों की बात करने लग गए तो हम नेचुरल Classification सिस्टम पे आ गए। क्योंकि बेटा देखो चीजें बाहर से कैसी दिखती है, अब आपको दिख रहा है ब्लैक कलर का मार्कर है, मगर क्या पता इसके अंदर रिफिल ग्रीन कलर की है। इसका मतलब मॉर्फोलॉजी इतना अच्छा नहीं दिखाता जितना आपको एनाटॉमी दिखाता है। तो मतलब दोनों Classification सिस्टम के अंदर हमको ये वाली बात बिल्कुल अच्छे से क्लियर नहीं हुई कि यार बात तो सही है, आर्टिफिशियल और नेचुरल में कोई ना कोई तो पंगा था। एक मॉर्फो नो मॉर्फो चिल्ला रहा था, एक मॉर्फो एनाटॉमी चिल्ला रहा था, मगर सबने कहा भाड़ में जाओ। जरा फिर बेटा भाड़ में जाने का मतलब है कोई तीसरी चीज यहाँ पे आ गई है, और जो तीसरी चीज यहाँ पे आ गई that is called the phylogenetic. Phylogenetic का मतलब इवोल्यूशन के बारे में बात आ गई कि भैया टू जी के बाद थ्री जी आया, थ्री जी के बाद फोर जी आया, यानी कि फाइलोजेनेटिक के बारे में जो बात हुई, यानी कि two G, three G, four G, five G के बारे में जो बात हुई दोस्तों, सबसे बड़ी बात तो यही थी, सही है। तो हम लोग जिस Classification सिस्टम पे जाके थोड़ा सा रुक गए, हमने कहा भाई साहब ठंड रखो, हो गया हमारा काम। और दोस्तों वहां पे जो काम होना था वो था फाइलोजेनेटिक Classification सिस्टम पे, सही बात। मगर।
इसके साथ साथ एक चीज और थी, इसके साथ एक चीज और थी जो थी टेक्सोनॉमी के बारे में। बेटा टेक्सोनॉमी भी तीन टाइप की थी, न्यूमेरिकल, कीमो और साइटो। न्यूमेरिकल ज्यादा नहीं चली, कीमो उसने कहा हम केमिकल करेक्टर को लेंगे, फलाना लेंगे, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, लिपिड के बारे में बात करेंगे, हमने कहा बहुत हो गया। तो दोस्तों जो तीसरी चीज आई वो बड़ी इंपॉर्टेंट थी, जो थी साइटोटेक्सोनॉमी। मतलब दोस्तों एग्जैक्टली ना हम लोगों ने अभी मतलब चीजें अब और हमने बदल ली, मतलब सब कुछ चीजें हमने चेंज कर ली। We are using the computer, हम लोग टेक्सोनॉमी के अंदर बहुत एडवांस लेवल पे चले गए। तो हमने कहा भाई साहब सारी चीज छोड़ो, मतलब हमने कहा भाई साहब सारी चीज छोड़ो, न्यूमेरिकल, कीमो, साइटो वाइटो इनके अंदर तो छोड़ो, मगर हमने बाद में सबसे बड़ी जो चीज ले ली <coughs> that is called as a computer. तो दोस्तों हम कंप्यूटर बेस्ड एनालिसिस के ऊपर चले गए, हमने सारी की सारी चीज कंप्यूटर के अंदर डाल दी और उससे हम बहुत अच्छे से एग्जामिन कर पाए कि कोई भी चीज कैसे होती है। बोलो क्या पॉइंट क्लियर है? तो हमने ये कुछ चीजें की, आर्टिफिशियल, नेचुरल, फाइलोजेनेटिक, हमने बात की न्यूमेरिकल, कीमो और साइटोटेक्सोनॉमी के बारे में, सही बात है। तो हमने साइटोटेक्सोनॉमी के बारे में, सेल की स्ट्रक्चर के बारे में बात कर ली, हमने यहाँ पे कीमो टेक्सोनॉमी के बारे में, प्रोटीन वगैरह के बारे में बात करी, और न्यूमेरिकल टेक्सोनॉमी तो मतलब तुम्हें पता ही है, बड़ी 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 खास और बड़ी शानदार चीज थी ये तो। तो जब सारी चीजों को कंप्लीट कर लिया तो हम लोग आ गए PLANT KINGDOM के ऊपर, और हमने बोला कि जो प्लांट होता है उस किंगडम के अंदर PLANT KINGDOM यूकैरियोटिक है, मल्टी सेलुलर है, क्लोरोप्लास्ट और क्लोरोफिल प्रेजेंट होता है भाई के पास, और साथ साथ ये फोटोसिंथेटिक भी होते हैं। सारा काम क्लियर करने के बाद हमने PLANT KINGDOM को दो पार्ट में क्लासिफाइड कर दिया, क्रिप्टोगेम्स और फेनेरोगेम्स। ये क्रिप्टोगेम्स और फेनेरोगेम्स ये मान लो सबसे पहला Classification था, और क्रिप्टोगेम्स और फेनेरोगेम्स के बाद हम लोगों ने और भी आगे चीज चलनी चालू कर दी। हमने क्रिप्टोगेम्स को तीन पार्ट में डिवाइड कर दिया, थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा। क्या? थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा। बेटा थैलोफाइटा जो बिल्कुल पानी के अंदर मोस्टली एक्वेटिक है, ये ज्यादातर आपको पानी के अंदर ही मिलेंगे, तो this is called as a thallophyta. Sir Harshit sir फिर ब्रायोफाइटा क्या होता है? बेटा ब्रायोफाइटा होता है जो पानी से थोड़ा सा पास में मिल रहे हैं, यानी कि सबसे पहले तो आए थैलोफाइटा, कह रहे हैं हम तो भैया पानी में रहेंगे, फालतू बोलने की जरूरत नहीं है, हम तो पानी में रहेंगे भाई सब ठीक है। मगर प्लांट को बाद में लगने लग गया, अरे भाई कह रहे क्या, कह रहे मैं पूरी तरीके से पानी पे डिपेंडेंट हूँ, ये तो बहुत गलत बात हो गई। कह रहा फिर, कह रहा मैं पानी में नहीं रहना, मैंने तो पानी से आगे जा रहा हूँ, बहुत बढ़िया। तो बेटा पहले टेरेस्ट्रियल प्लांट कौन से हो गए? ब्रायोफाइट। तो ब्रायोफाइट पहले टेरेस्ट्रियल प्लांट हो गए जिन्होंने पानी छोड़ दिया। मगर अभी भी दोस्तों देखो, अच्छी आदत छूट जाती है, गंदी आदत नहीं छूटती। कि पानी के अंदर वो पहले रहते थे थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा थोड़े से और आगे की वैरायटी आ गई जो लैंड के ऊपर प्रेजेंट थे, मगर अभी भी दोस्तों पानी के ऊपर डिपेंडेंट थे फॉर द सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। तो bryophyta, this is also called as amphibian of plant kingdom. एक ऐसी चीज जो रहते तो लैंड एरिया पे है, तो रहते तो किसमें, लैंड एरिया में, मगर आपको पता होना चाहिए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के लिए क्या यूज करते हैं, use water for sexual reproduction, सही है। तीसरे थे टेरिडोफाइटा, ये भी बेटा सीधी सी बात, थैलोफाइटा कहाँ थे? बिल्कुल पानी में। ब्रायोफाइटा कहाँ है? थोड़े से टेरेस्ट्रियल एरिया में। टेरिडोफाइटा ने कहा भाई साहब चुप हो जाओ बस, कह रहे क्यों, हम और पीछे जा रहे हैं भाई साहब। This is the pteridophyta, this one is gymnosperm, this one is angiosperm.
तो सीधी सी बात है, अर्थ के ऊपर सबसे लेस डेवलप वैरायटी अगर प्लांट पे कभी बात करो तो थैलोफाइटा, फिर ब्रायोफाइटा, फिर टेरिडोफाइटा। बोलो क्या पॉइंट क्लियर है? दोस्तों इस पूरे चैप्टर के अंदर आप लोग ये बात देखेंगे कि मैं डायग्रामेटिकली चीजों को एक्सप्लेन कर दूंगा। देखो थ्योरी वाले पॉइंट तो हम लोग एनसीईआरटी में से रीड कर सकते हैं, मगर इनकी जो लाइफ साइकिल है that is much more important. Clear? आ जाओ <coughs> बेटा आगे चलते हैं। तो बात आती है थैलोफाइटा के अंदर। थैलोफाइटा में बात आती है Algae की। बेटा Algae क्या होती है? पहली बात तो ऑटोट्रॉफिक होती है, बिल्कुल। इसके बाद जो दूसरी बात आती है, मैं इसमें ऐसे नहीं लगा रहा हूं तो आपको थोड़ा सा क्लियर भी हो जाएगा। चलो देखते हैं जरा। आ, पहली बात तो क्या है, पहली बात तो ऑटोट्रॉफिक होती है, ठीक है। आगे चलते हैं। पहली बात क्या होती है दोस्तों, ये होती है ऑटोट्रॉफिक, ठीक। ऑटोट्रॉफिक के साथ साथ इसके अंदर क्लोरोफिल कंटेन रहता है। बोलो क्या कंटेन रहता है? क्लोरोफिल। तो ऑटोट्रॉफिक के साथ साथ जो दूसरी चीज होती है इट कंटेन द क्लोरोफिल, इसके पास क्लोरोफिल भी प्रेजेंट होता है। तीसरी बात, क्लोरोफिल प्रेजेंट होने के साथ साथ ये मोस्टली क्या होते हैं, एक्वेटिक होते हैं, यानी कि जनरली पानी में मिलते हैं। मगर दोस्तों पानी में मिलने के साथ साथ ये वुड के ऊपर कोई भी सली गड़ी चीजें होंगी ना, आराम से जहाँ पे थोड़ा बहुत पानी वानी मिलेगा, वुड पे, सॉइल पे, स्टोन पे, ये लगभग आपको सभी जगह पे देखने को मिल सकता है। बोलो बात सही है। NEET के अंदर क्वेश्चन आ सकता है कि Algae इज मोस्टली एक्वेटिक है, सॉइल में है, फलाना में, ढिकाना में, फलाना ढिकाना आंसर होगा नहीं, आंसर केवल एक जाएगा, that is called as a aquatic. बोलो क्या पॉइंट क्लियर है? हंड्रेड परसेंट यहां तक कैसा भी कोई भी डाउट किसी भी बच्चे को नहीं है तो चल सकते हैं आगे, आगे चलते हैं बेटा। अगला अगला है Algae और Algae का कुछ सिम्बायोटिक रिलेशनशिप होता है। सिम्बायोटिक रिलेशनशिप का मतलब आपको पता होगा, जो गिव एंड टेक का रिलेशनशिप होता है that is called as a symbiotic relationship. तो ये जो सिम्बायोटिक रिलेशनशिप होता है, सिम्बायोटिक रिलेशनशिप में सबसे पहले Algae और फंजाई को मिलकर क्या बनाते हैं, लाइकेन्स। और दूसरी बात Algae और स्लॉथ बियर, मतलब Algae जो होती है ना वो एनिमल के साथ भी सिम्बायोटिक रिलेशनशिप कर सकती है। तो sloth bear is nothing, this is called as a animals. बोलो क्या पॉइंट क्लियर है? आगे चलते हैं। अगला पॉइंट, कुछ इंपॉर्टेंट एग्जांपल जो आपको याद रखने हैं, जैसे यूनिसेलुलर होता है क्लेमाइडोमोनास, फिलामेंटस होता है यहाँ पे स्पायरोगायरा, कॉलोनियल होता है आपके पास वॉलवॉक्स, मैसिव प्लांट बॉडी यानी कि बहुत बड़े बड़े जो प्लांट होते हैं वो क्या होता है, कैल्प्स। ये चार एग्जाम्पल क्या आपको याद हो जाएंगे? अरे बड़े ही आसान है बेटा। देखो एक बहुत सही तरीका बताता हूँ एग्जाम्पल को याद करने का। अगर आपको कोई भी एग्जाम्पल याद नहीं हो रहे ना, तो आप सबसे अच्छा एक काम कर सकते हो कि एग्जाम्पल की एक शीट बनाओ और जहां पे भी आप बैठते हो वहां पे सामने चिपका दो। अब आपको, मैंने आपको पहले भी बताया था, जो बच्चे पुराने हैं उनको पता होगा, जिस चेयर पे बैठ के आप पढ़ रहे हो, अब बेटा लेट के पढ़ रहे हो तो बात अलग है, तो छत पे चिपका देना, मगर जिस चेयर पे आप बैठ रहे हो उस चेयर के ऊपर सामने चिपका दो। रूल नंबर वन, उस चेयर पे जब भी आप बैठोगे, अदर आप फिजिक्स पढ़ने बैठते हो तो भी आपको वो पूरे चार्ट पे जो भी कुछ सामने चिपक रहा है सब पढ़ना है। Rule number two and last rule, उस चेयर से जब भी आप उठोगे आपको वो चीज पढ़नी है, बस दैट्स इट. आपको जो भी कुछ याद नहीं हो रहा करके देखना, मुझे बताना, आप कहोगे हर्षित सर क्या बात है, याद करवा दिया आपने। तो this is the main thing. अगला पॉइंट बेटा, यहाँ पे क्रिप्टोगेम्स में थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा है। अब तीनों में अगर मैं थैलोफाइटा की बात करूंगा तो ब्रायोफाइटा और टेरिडोफाइटा भी, तो थैलोफाइटा में सबसे इंपॉर्टेंट आती है एल्गीज। एल्गीज के बारे में बात कर ली, ठीक है। तीन टाइप के आपके एनसीईआरटी में एल्गीज है, जिसमें एक जो एल्गीज है उसका नाम है रोडोफाइसी, एक है जिसका नाम है क्लोरोफाइसी, एक है जिसका नाम है फियोफाइसी, और एक और है एक्स्ट्रा है मगर आपकी एनसीईआरटी में नहीं है, that is called as Xanthophyceae extra. बोलो बात सही है दोस्तों। रोडोफाइसी, क्लोरोफाइसी, फियोफाइसी ये आपको याद करने हैं। जैसे सीजी से मैंने एक एग्जांपल बता रखा है चंडीगढ़, आरआर से बनाया राजस्थान रॉयल्स जो क्रिकेट खेलती है, बहुत बढ़िया बेटा, देखा है ना क्रिकेट, ओहो ऐसे करके क्रिकेट खेलते हैं बेटा, बैट और बॉल से जो खेला जाता है मुन्ना उसको क्रिकेट कहते हैं। <laughs> I am joking भाई सब तुम्हें पता होगा। पीबी पंजाब, ठीक है बात। और बेटा X Y G, X Y G आप जानते हो, मेरे ख्याल से आप लोगों को पता है, जेड को जेड नहीं बोलते जी बोलते हैं, तो एक्स वाई जी मतलब जी जी। अब आ जाओ बेटा, चार चीजें होती है, Chlorophyceae colour green, Rhodophyceae colour red, Phaeophyceae colour brown, Xanthophyceae colour yellow green. Harshit sir हम तो ऐसे ही याद कर सकते हैं, बिल्कुल आप कर सकते हो, मगर कभी भी गलती हो जाएगी तो फिर ये मत कहना हर्षित सर गलती हो गई, इसलिए बोल रहा हूँ याद करने का बेस्ट तरीका, रोडोफाइसी, क्लोरोफाइसी, फियोफाइसी, जेंथोफाइसी कभी नहीं भूलोगे। Rajasthan Royals Rhodophyceae colour red, Chlorophyceae colour green, Phaeophyceae colour brown, Xanthophyceae colour yellow green. बोलो डन है, आ जाओ आगे चलते हैं बेटा। अब तीनों टाइप की Algae अपन को बेसिकली पढ़नी है, हमको क्लोरोफाइसी पढ़नी है यानी कि हमको चंडीगढ़ पढ़ना है, हमें पंजाब पढ़ना है, और हमें रोडोफाइसी यानी कि राजस्थान रॉयल्स पढ़ना है। बस ये तीन टाइप की Algae हमें पढ़नी है, बाकी कुछ ज्यादा पढ़नी भी नहीं है। आओ जरा, ये तो पहला ही क्लियर हो गया, सी से क्लोरोफाइसी, जी से ग्रीन, ठीक है, पी से फियोफाइसी, बी से ब्राउन, आर से रोडोफाइसी, आर से रेड। अब आप कहोगे हर्षित सर पी से पी से तो ब्राउन क्या ब्लैक भी हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है, मगर आप ध्यान से देखोगे तो बेटा इससे आर बनता है, तो B R O W N brown की स्पेलिंग ही होती है, मैंने तो ऐसे ही याद किया है, सही बात है। आ जाओ, मेजर पिगमेंट क्लोरोफिल ए और क्लोरोफिल बी, क्लोरोफिल ए और क्लोरोफिल सी, क्लोरोफिल ए और क्लोरोफिल डी। देखो सबसे इंपॉर्टेंट तो है क्लोरोफाइसी, जिसका ए और बी शुरू शुरू में याद करना आसान रहता है, ए और बी क्लोरोफाइसी। मैंने वहां पे भी देखो सबसे ऊपर क्लोरोफाइसी रखी है। रोडोफाइसी की स्पेलिंग लिखो तो रोडोफाइसी की स्पेलिंग में आपको क्या दिखाई देगा, डी दिख रहा है रोडोफाइसी में डी, तो देखो यहाँ पे क्लोरोफिल डी है, बचे हुए में सी लिख दो, काम हो गया अपना। सही बात है, पक्का क्लियर है। आ जाओ आगे बेटा, इस फूड का स्टोर स्टार्च की फॉर्म में, ये मैनिटॉल और लेमिनेरिया की फॉर्म में, फ्लोरिडियन स्टार्च की फॉर्म में करते हैं, ये आपको याद करना है थोड़ा सा। सेल वॉल इसकी सेलुलोज की होती है, इसमें सेलुलोज और एल्जिन होती है, इसमें सेलुलोज, पैक्टिन और पॉलीसल्फेट एस्टर प्रेजेंट होते हैं, बिल्कुल बात सही है। यहाँ पे फ्लैजिला की देखा जाए दो और आठ अनइक्वल इक्वल फ्लैजिला होते हैं, दो अनइक्वल और लेटरल होते हैं। बेटा लेटरल वो होते हैं जो पीछे की तरफ हो, ठीक है, दैट इज अ लेटरल, और इसके अंदर फ्लैजिला होते ही नहीं। NEET के अंदर बहुत प्यारा क्वेश्चन बन सकता है कि किसके अंदर फ्लैजिला एब्सेंट है, फ्लैजिला से बहुत ही प्यारा क्वेश्चन बन सकता है। देखा जाए तो पूरी की पूरी ये जो शीट है ना दोस्तों, यही शीट बड़ी इंपॉर्टेंट है, मतलब ये शीट ही बड़ी इंपॉर्टेंट है, आप ये मान लो शीट ही बड़ी इंपॉर्टेंट है ये वाली, ठीक है। आगे चले, चलो बेटा हैबिटेट ये फ्रेश वाटर में मिलती है, ब्रैकिश वाटर। बेटा ब्रैकिश वाटर वो होता है जहाँ पे फ्रेश और मेराइन दोनों वाटर मिलते हैं, that is called as brackish water. तो फ्रेश, ब्रैकिश और सॉल्टी में मिलती है, ये फ्रेश, ब्रैकेट और सॉल्टी में मिलती है, ये फ्रेश, ब्रैकेट और सॉल्टी में मिलती है। अब आप कहोगे हर्षित सर तीनों में सेम ही तो है, फर्क क्या है? बेटा अगर ध्यान से देखोगे तो देखो फर्क ये रहा, ध्यान से देखोगे तो फर्क मुन्ना ये रहा। देखो क्या है यहाँ पे, यहाँ पे फ्रेश वाटर में कैसे मिल रही है, रेयरेस्ट मिल रही है, ठीक है, जबकि यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे सॉल्टी वाटर में मोस्टली मिल रही है, देख रहे हो। तो मोस्टली और रेयर से भी बहुत ही प्यारा क्वेश्चन बन सकता है, सही बात है। आ जाओ जरा आगे। बेटा ये याद करने का तरीका है, Chlorophyceae US college very clean. बेटा यूएस के कॉलेज बहुत क्लीन होते हैं, आजकल तो भारत के भी कॉलेज क्लीन है। यू से हो गया यूलोथ्रिक्स, यू से हो गया यूल्वा, जिसे हम सी लेट्यूस भी बोलते हैं, ठीक है, सलाद वगैरह की तरह इसका उपयोग किया जाता है कई जगह पे। एस से स्पायरोगायरा, सी से हो गया क्लेमाइडोमोनास जो कि यूनिसेलुलर है, वी से वॉलबॉक्स हो गया जो कि कॉलोनियल है, और सी से कारा हो गया। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। देखो कारा के लिए तो आपको मेरे ख्याल से आपने एनसीईआरटी पढ़ी होगी तो आपको पता होगा सेक्स ऑर्गन के बारे में बहुत इंपॉर्टेंट है, मल्टी सेलुलर और जैकेटेड वाली बात, ठीक है। तो I think ये वाली चीज बड़ी इंपॉर्टेंट है, याद कर लीजिएगा। यहां से दोस्तों डिक्टियोटा एस, यहाँ पे हो गया दो सेल्फी, डी से हो गया डिक्टियोटा, एस से हो गया सारगासम, ठीक है, एल से हो गया लेमिनेरिया और फी से हो गया फ्यूकस। लेमिनेरिया और जो फ्यूकस होते हैं ना, इन दोनों का यूज किया जाता है क्योंकि ये दोनों आयोडीन रिच होते हैं। इन दोनों के अंदर जो आयोडीन होती है उसकी प्रेजेंस बहुत ज्यादा होती है, तो आयोडीन रिच होते हैं। ये वाला पेन हो गया क्या? ये भी डिस्को पेन है बेटा, नाच नाच के लिखवा रहा है ये, ठीक है। अगला बेटा two P two G, two से एक पी से हो गया पॉलीसिफोनिया पोरफायरा और टू जी से हो गया जिलेडियम और ग्लेसिलेरिया। पॉलीसिफोनिया और पोरफायरा बड़े इंपॉर्टेंट है। पॉलीसिफोनिया जो है इसको हम एंटीबायोटिक की तरह यूज कर सकते हैं, जबकि जो पोरफायरा होता है ये एडिबल होता है, यानी कि खाने लायक होता है। जबकि टू जी में जिलेडियम और ग्रेसिलेरिया है। जिलेडियम आप लोग जानते हो कि जिलेडियम एग्जैक्टली क्या होगा, ग्रेसिलेरिया क्या होगा। इससे दोस्तों एगार एगार बनाते हैं। एगार एगार सबसे अच्छा इम्बाइबेंट होता है, याद रखना इम्बाइबेंट, एक वर्ड होता है इम्बाइबिशन। बेटा जब कभी भी कोई भी सॉलिड वाटर को इंटेक करता है ना तो प्रोसेस का नाम इम्बाइबिशन होता है। इस अर्थ पे सबसे ज्यादा वाटर को एब्जॉर्ब करने की ताकत जिसके पास है सॉलिड के पास, वो एगार एगार ही है। लेबोरेटरी में न्यूट्रिएंट मीडिया बनाना हो तो भी ये बड़ा बहुत इंपॉर्टेंट है। लेबोरेटरी के अंदर अगर आपको जेली बनानी हो, मतलब लेबोरेटरी में क्या फैक्ट्रीज में जेली बनानी हो आइसक्रीम के लिए, बड़ी ही इंपॉर्टेंट चीज है एगार एगार, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। And this is all about the algae. Basic algae के बारे में लगभग अपन ने सब कुछ पढ़ लिया, ठीक है, हंड्रेड परसेंट क्लियर है। तो अब आगे आ जाओ बेटा, Algae के बाद एक और चीज आती है जिसका नाम है Bryophytes. क्या नाम है? Bryophytes. आप बहुत इंपॉर्टेंट चीज तो ब्रायोफाइट के बारे में जानते हैं। पहली बात यहाँ पे देख लो जरा, सारे पॉइंट देख लेते हैं।
पहली बात, जो ब्रायोफाइट होते हैं वो क्या होते हैं? पहला थैलोफाइटा से ज्यादा डेवलप होते हैं, बिल्कुल सही बात है। Bryophyta is more develop as compare to the Thallophyta, यानी कि Algae से। इसे एम्फीबियन ऑफ PLANT KINGDOM बोलते हैं। रीजन आपको पता है एम्फीबियन ऑफ PLANT KINGDOM क्यों बोलते हैं, क्योंकि ये रहते तो टेरेस्ट्रियल एरिया में है, मगर ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के लिए गंदी आदत छूटी नहीं, अभी भी वाटर पे डिपेंडेंट होते हैं। देखो लिखा हुआ है। अगला पॉइंट, ये पहले टेरेस्ट्रियल प्लांट है, पहले टेरेस्ट्रियल, मगर याद रखना इसमें जाइलम और फ्लोएम प्रेजेंट नहीं है, वेस्कुलर बंडल नहीं है, ना थैलोफाइटा में था ना इसमें है। हर्षित सर क्यों? बेटा मकान ही छोटे हैं, मकान बड़े होंगे तो पाइपलाइन बिछाओगे, मकान छोटे छोटे हैं तो खुद ही भर के ले जाओगे, कोई टेंशन ही नहीं है। तो ये खुद ही छोटे छोटे मकान है। ये डैम्प एरिया में और शेडी प्लेस में रहते हैं। इसके अंदर नॉन वेस्कुलर प्लांट है, जाइलम और फ्लोएम जो होते हैं इसके अंदर एब्सेंट होते हैं। साथ साथ ये ऑटोट्रॉफिक होते हैं, ये परफॉर्म करते हैं फोटोसिंथेसिस, और इसमें mode of nutrition basically photosynthetic वाला ही होता है, यानी कि ऑटोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन ये शो करते हैं। बोलो क्या पॉइंट क्लियर है? आगे चलते हैं बेटा। यहां पर ब्रायोफाइटा के अंदर अगर बात की जाए तो ब्रायोफाइटा में सेक्स ऑर्गन सबसे इंपॉर्टेंट है। सेक्स ऑर्गन के अंदर दो चीजें आ गई, जिसमें एक आ गया एंथ्रीडिया, एक आ गया आर्किगोनिया। एंथ्रीडिया का मतलब होता है मेल और आर्किगोनिया का मतलब होता है फीमेल। तो एंथ्रीडिया को क्या बोलते हैं? मेल बोलते हैं, जबकि आर्किगोनिया को क्या बोलते हैं? फीमेल बोलते हैं। क्लियर है बात? अब सुनो, एंथ्रीडिया के अंदर एंथ्रेजोइड्स होते हैं जिसे हम स्पर्म कहते हैं, ठीक है, और इसमें बाईफ्लैजिलेटेड होते हैं। बाईफ्लैजिलेटेड का मतलब इसको अगर डायग्राम देखोगे तो इसके अंदर बोलो कितने फ्लैजिला होंगे? आपके पास दो फ्लैजिला होंगे, तो that's why this structure is called as a biflagellated, यानी कि दो फ्लैजिला इसके अंदर प्रेजेंट है। एंथ्रीडिया में एक स्टॉक प्रेजेंट होता है और जो कि मल्टी सेलुलर होता है। अब आ जाओ आर्किगोनिया। बेटा आर्किगोनिया में केवल एक एग सेल है और फ्लास्क शेप होता है। बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ सकता है यहां से, ये फ्लास्क शेप होता है और एक सिंगल एग सेल इसके अंदर प्रेजेंट होती है। सही बात है। तो एक तो हो गया एंथ्रीडिया घेरा, जिसके अंदर स्पर्म सेल डेवलप हो रहे हैं। ये जो स्पर्म सेल है मतलब इसके अंदर दो फ्लैजिला है, यानी कि ये आसानी से तैर के चले जाएगा, क्योंकि बोला था सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के लिए अंदर they are depend on the water, ये भी पानी पे डिपेंडेंट होते हैं। अब आ जाओ जरा इसकी लाइफ साइकिल देख लेते हैं बेटा। बहुत ही आसान लाइफ साइकिल है, ठीक है। अगर ध्यान से आप समझोगे तो लगभग लाइफ साइकिल पूरी अच्छे से क्लियर हो जाएगी। देखो एक ब्रांच है इसके अंदर, मतलब आपकी एनसीईआरटी की थ्योरी कंप्लीट हो जाए तो मेरे को बता देना हर्षित सर, आपके डायग्राम से एनसीईआरटी ने जो टिपिकल थ्योरी बोल रखी है वो टिपिकल थ्योरी भी हमने आसान कर दी। देखो एक होगी वो तो है फीमेल ब्रांच, जबकि एक जो दूसरा है वो है मेल ब्रांच। तो बेटा दो टाइप की ब्रांच होती है, फीमेल ब्रांच और मेल ब्रांच, ठीक है। फ्लावर वगैरह कुछ नहीं होता है यहाँ पे भी, फ्लावर तो बोलो भी मत, मतलब फ्लावर है ही नहीं। यहाँ पे ऊपर की तरफ वो स्ट्रक्चर प्रेजेंट होगी जहां पे एग्जैक्टली फीमेल डेवलप होगा, यानी कि एक्सेल डेवलप होगी, और एक तरफ क्या मेल डेवलप होगा, सही है। अब मेल आपको पता है बाई फ्लैजिलेटेड है, तो बेटा मेल तैरता हुआ तैरता हुआ तैरता हुआ देखो यहाँ से मूव कर रहा है, ये रहा बाई फ्लैजिलेटेड, और मूव करता हुआ बोलो कहां तक पहुंच गया, ये पहुंच गया फीमेल के पास।
और फीमेल के इस वाले एरिया के अंदर एंट्री कर जाएगा और एक्सेल से जाके फ्यूज कर जाएगा। बोलो बात सही है। याद रखिएगा ब्रायोफाइट के अंदर मेन प्लांट बॉडी गैमेटोफाइटिक होती है, यानी कि इसके अंदर रूट लाइक, स्टेम लाइक और लीफ लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट है। रूट स्टेम लीव्स नहीं, जैसे आपने देखा है वो थैलोफाइटा Algae, Algae के अंदर भी रूट लाइक, स्टेम लाइक और लीफ लाइक स्ट्रक्चर है। वहां पे भी रूट, स्टेम और लीफ के बारे में आप बात नहीं करोगे, आप बोलोगे हर्षित सर यहाँ पे रूट लाइक, स्टेम लाइक और लीफ लाइक स्ट्रक्चर हम लोगों को देखने को मिलती है। बताओ क्या आगे चल सकते हैं? पक्का? अब बेटा जैसे ही फर्टिलाइजेशन हो जाएगा फीमेल ब्रांच में, भाई मेल से मूव करके कहाँ पहुंच गया? फीमेल में। बेटा स्टोरी है, मेरे ख्याल से याद हो गई होगी। जैसे ही फीमेल तक पहुंचेगा, फीमेल में जाने के बाद फर्टिलाइजेशन होने के बाद बना देगा जायगॉट। सही बात है। अब ध्यान से अगर आप देखोगे तो नीचे की तरफ ये वाला जो पार्ट है, ये वाला जो पार्ट है वो तो है हैप्लॉइड, क्योंकि मेन प्लांट बॉडी गैमेटोफाइटिक है, यानी कि हैप्लॉइड होती है। जबकि जो ऊपर की तरफ ये जो भी कुछ बना है ये सारा का सारा स्ट्रक्चर कैसा है? डिप्लॉइड, यानी कि टू एन, जिसे हम बोलते हैं स्पोरोफाइटिक। बोलो बात सही है। नीचे है गैमेटोफाइटिक, ऊपर है स्पोरोफाइटिक। अब आपको क्या लगता है, अब आपको क्या लगता है नरिशमेंट ऊपर वाले को कौन देगा? नीचे वाला, क्योंकि नीचे वाले के पास रूट प्रेजेंट है। तो नीचे वाला कौन है? गैमेटोफाइटिक। ऊपर वाला कौन है? स्पोरोफाइटिक। ये भी याद रखना, इसे बोलते हैं गैमेटोफाइटिक, इसे बोलते हैं स्पोरोफाइटिक। सही है। तो बेटा नीचे वाला नरिशमेंट ऊपर वाले को देगा, तो बताओ ऊपर वाला नीचे वाले पे डिपेंडेंट है या नीचे वाला ऊपर वाले पे डिपेंडेंट है? पता लग जाएगा तुम्हें। मैंने किसी इंसान को ऐसे उठा रखा है तो मैं उस पर डिपेंडेंट हूँ या वो मुझ पर डिपेंडेंट है? बेटा वो है मुझ पे, मैं हूँ गैमेटोफाइटिक, वो है स्पोरोफाइटिक। सही है। तो sporophytic is depends on gametophytic, क्योंकि गैमेटोफाइटिक की रूट एब्जॉर्ब कर रही है लगभग सब कुछ। सही बात है। चले आगे, कितना आसान हो गया। इसके बाद ऊपर की तरफ एक स्ट्रक्चर बन जाती है यहाँ पे, और ऊपर की तरफ जो स्ट्रक्चर बनती है, मैं आपको चाहूं तो एक बार वो स्ट्रक्चर बना देता हूं। ऊपर की तरफ जो स्ट्रक्चर बनती है दोस्तों वो कुछ ऐसे बनती है, जैसे ये है और ये मान लो ब्रांच बना दिया, ठीक है, और इसके ऊपर दोस्तों एक स्ट्रक्चर ऐसे बन जाते हैं, इसे बोलते हैं फुट, इसे बोलते हैं सीटा, जबकि ये होता है कैप्सूल। बोलो बात सही है। ये कैसी कौन सी फेज है? ये ऊपर वाले हैं स्पोरोफाइटिक और नीचे वाले क्या हैं बोलो? गैमेटोफाइटिक, क्योंकि नीचे वालों के पास है रूट, तो ऊपर वाले नीचे वाले पे डिपेंडेंट है, यानी कि sporophytic is depends on gametophytic. बोलो क्या पॉइंट क्लियर है क्या? जब ऐसी कंडीशन आ जाएगी तो उसके बाद आपको पता है क्या होगा, यहाँ पे डिप्लॉइड स्पोर, जो भी स्पोर बनेंगे अंदर वो भी सब डिप्लॉइड होंगे, ये स्पोर आगे बाहर निकल जाएंगे। बाहर निकलने के बाद स्पोर में से, अब स्पोर तो डिप्लॉइड है तो एक सेल अपने आप को बड़ा मान लेती है, यूं कहती है मैं हूं जो हूं, मैं अपना साइज बढ़ा रही हूं भाई साहब, फालतू बात करने की जरूरत नहीं है। तो that is called as a spore mother cell, SMC बन गई है, स्पोर मदर सेल, मदर बन गई है सबकी। उसके अंदर होगा मियोसिस, और आपको पता है एक मियोसिस से चार चीज बनती है जिसे हम बोलते हैं हैप्लॉइड स्पोर।
कौन सा डिवीजन होता है? The division is called as a meiosis. बोलो क्या पॉइंट क्लियर है? मियोसिस होने के बाद यहाँ पे हैप्लॉइड स्पोर बनेंगे, दो चीज बनेगी, प्रोटोनिमा जो कि नीचे की तरफ बनती है जिसके अंदर राइजॉइड्स वगैरह प्रेजेंट होते हैं, दिख रहा है ब्राउन कलर से राइजॉइड्स, और उसके ऊपर एक लीफी स्टेज भी डेवलप हो जाती है। एनसीईआरटी में लिखा हुआ है प्रोटोनिमा और लीफी स्टेज के बारे में, डायग्राम से बहुत अच्छे से क्लियर कर लेते हो। एज इट इज फिर इससे एक नई प्लांट बॉडी बन जाती है। ये वाला सेम प्रोसीजर कंटिन्यूअसली मोड पे चला चलता रहता है and this is called as a bryophytes. बताओ क्या पॉइंट क्लियर है क्या? और Bryophytes में भी दोस्तों जिस चीज का एग्जांपल है that is called as a Funaria. बोलो किसका एग्जांपल है? ये है फ्यूनेरिया। मगर एक दूसरा एग्जांपल अपनी एनसीईआरटी में और भी है मुन्ना, जिसका नाम है Liverworts. बोलो क्या नाम है? Liverworts. तो एक एग्जांपल है अपने पास फ्यूनेरिया का, जबकि एक एग्जांपल अपने पास बोलो किसका है? Liverworts का। बताओ क्या आगे चल सकते हैं? हंड्रेड परसेंट यहां तक क्या सारे के सारे दोस्त तैयार हैं? कोई भी दिक्कत है कैसी भी नहीं है तो आ जाओ। Liverworts के बारे में बात कर लेते हैं। Liverworts के दो एग्जाम्पल रिक्सिया और मार्केंशिया। अभी ये तो ज्यादा मुश्किल नहीं है क्योंकि असली चीज तो आपने यहाँ पे पढ़ ली, और मेरे ख्याल से ये जो असली चीज ये तो हटा दूं ना, इसका तो काम है भी नहीं। जो असली चीज आपने पढ़ी है वो ये है, ये जो लाइफ साइकिल आपने याद किया है ना, ये ये फ्यूनेरिया का मॉसेज में, मतलब ब्रायोफाइट के दो एग्जाम्पल है जिसमें एक हम फ्यूनेरिया पढ़ेंगे मॉसेज में और एक हम पढ़ेंगे Liverworts. तो मॉसेज का ये जो एग्जाम्पल याद किया है मजा आ जाएगा, कभी नहीं भूलोगे लाइफ टाइम। बट याद रखना एंथ्रीडिया उसमें मेल, आर्किगोनिया मतलब फीमेल। जो मेल होगा वो बाइफ्लैजिलेटेड होगा और पानी में तैर के फीमेल तक पहुंचेगा। फीमेल फ्लास्क शेप स्ट्रक्चर है आर्किगोनिया जिसके अंदर एक सिंगल एग सेल है। पूरी की पूरी मेन प्लांट बॉडी हैप्लॉइड है, हैप्लॉइड है, गैमेटोफाइटिक है। पानी के अंदर चले गया मेल, वो तैरता हुआ कहां तक पहुंच जाएगा? फीमेल तक। फीमेल में क्या ले लेगा? एंट्री। फीमेल में एंट्री लेने के बाद अब तुम्हें पता है कि क्या होगा, फर्टिलाइजेशन हो गया। फर्टिलाइजेशन होने के बाद अब सीधा का सीधा एक स्ट्रक्चर बन जाती है जिसे हम बोलते हैं स्पोरोफाइटिक, फुट, सीटा और कैप्सूल। जायगॉट नहीं बनता है यहाँ पे, मतलब जायगॉट के बाद एम्ब्रियो एम्ब्रियो नहीं बनता, तो सीधा फुट, सीटा, कैप्सूल डेवलप हो गए। देखो ये रहा, ये पूरी की पूरी ऊपर स्ट्रक्चर है स्पोरोफाइटिक क्योंकि डिप्लॉइड है। नीचे मेन प्लांट कैसा था? गैमेटोफाइटिक। अब जो कैप्सूल है उसके अंदर स्पोर है, उसमें से कोई भी स्पोर अपना साइज बढ़ा लेता है, कह रहा है मैं ही हूं बादशाह, और that is called as a spore mother cell. ये जो स्पोर मदर सेल है इसके अंदर आप डिवीजन करवा दो, मियोसिस, एक मियोसिस से चार सेल बनती है जो कि हैप्लॉइड यानी कि एन बनती है, बन गई सारी। अब इसमें से प्रोटोनिमा बना दो और उसके ऊपर लीफी स्टेज डेवलप कर दो, और फिर उसके बाद वापस से प्लांट बॉडी के ऊपर ले आओ। बेटा कोई टेंशन नहीं, एज इट इज हो गया। This is the life cycle of mosses, done है। अब नेक्स्ट है दोस्तों लाइफ साइकिल, मगर उससे पहले ये शेडी प्लेस में रहते हैं। जो भी चीज शेडी प्लेस में रहती है उसे हम बोलते हैं सियोफाइट। डैम सॉइल में, ट्री और मॉइस्ट डीप एरिया में रहते हैं ये। ये यूनिसेलर ब्रांच राइजॉइड्स इसके अंदर प्रेजेंट होते हैं। यूनिसेलर ब्रांच और राइजॉइड्स NEET के अंदर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, प्लीज इसको मार्क कर लेना। अगला पॉइंट, बॉडी इसकी डिफरेंशिएटेड नहीं होती रूट, स्टेम और लीव्स के अंदर, बिल्कुल सही बात है। अगली चीज आ जाओ बेटा, बेटा यहाँ पे एक्चुअली क्या होता है, ये बेसिक चीज है। बेसिक चीज क्या है, इसमें एक जो होता है वो मान लो एक ये रहा, एक स्ट्रक्चर ही है। जो फीमेल वाली है वो है आर्किगोनियोफोर, ये पूरी स्ट्रक्चर, ये है आर्किगोनिया ऊपर की तरफ, और ये है एंथ्रीडियोफोर और ये है एंथ्रीडिया। आपको याद होगा मैंने आपको फंगस पढ़ाया था, तो मैंने आपसे बोला था कि फंगस में जो नीचे प्रेजेंट है, ध्यान से सुनना, फंगस में जो नीचे प्रेजेंट है वो है स्पोरेंजियोफोर। तो जहां पे आर्किगोनिया है ऊपर वो है आर्किगोनियोफोर, जहां पे एंथ्रीडिया है ऊपर वो है एंथ्रीडियोफोर। बोलो क्या पॉइंट क्लियर है? यहाँ पे जो मेल गैमेट्स होगा वो देखो मूव किया, मूव करने के बाद कहां तक पहुंच गया, फीमेल तक पहुंच गया। फर्टिलाइजेशन के बाद क्या बन गया, जायगोट, जायगोट के बाद क्या बन गया, एम्ब्रियो, और एम्ब्रियो के बाद एक डिप्लॉइड स्पोरोफाइट बन गया। Same to same as it is. बस ये डायग्राम बड़ा इंपॉर्टेंट है, डायग्राम बड़ा इंपॉर्टेंट है मार्केंशिया का, एनसीईआरटी में भी दे रखा है, आप देख सकते हैं। आगे चलते हैं। जैसे ही फर्टिलाइजेशन हो जाएगा तो आपके पास डिप्लॉइड स्पोरोफाइट मिल जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। अब इस डिप्लॉइड स्पोरोफाइट में सेम टू सेम वही होगा, फुट सीटा कैप्सूल आप पढ़ चुके हो। फिर वही स्पोर मदर सेल बनेगी, वही मियोसिस होगा, वही स्पोर बनेंगे, वही नया गैमेटोफाइट बनेगा, बात सेम टू सेम है, कोई बदलाव नहीं है। Buy one get one free, ये पढ़ लोगे ये बेटा फ्री पाओगे, अब कोई टेंशन ही नहीं है, सब कुछ सेम टू सेम है। बोलो क्या पॉइंट क्लियर है क्या? मतलब मैं लिटरली आपसे बोल रहा हूं, शायद ही किसी ने PLANT KINGDOM आपको ऐसे डायग्राम से समझाया होगा। Everybody is just literally the rating the theory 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 and I know very well, और आप भी शायद जानते हो थ्योरी को अगर डायग्राम से क्लियर कर दिया जाए तो डायग्राम कभी नहीं भूलोगे। बहुत कंफ्यूजन होता है गैमेटोफाइटिक स्पोरोफाइटिक, यहाँ पे कंफ्यूजन ही नहीं है। मेन प्लांट बॉडी अगर गैमेटोफाइटिक है और उसके ऊपर ये स्पोरोफाइटिक डेवलप हो गया तो बेटा ये जो है ना काला वाला पार्ट, ये इसी पे डिपेंडेंट है, ये इस पे डिपेंडेंट है, बस यही बात है। चलें आगे। तो दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट था हमारे पास, किसका, Liverworts का। सही है, आगे चलते हैं बेटा। सेम टू सेम इसके बाद एक और चीज आती है जिसका नाम है टेरिडोफाइटा। अब आपको याद होगा तो मैंने आपको सबसे पहले बताया थैलोफाइटा, फिर आपको बताया ब्रायोफाइटा, अब हम तीसरा चल रहे हैं जिसका नाम है टेरिडोफाइटा। पहली स्लाइड में ही देख सकते हो, तीसरा क्या है, टेरिडोफाइटा। यानी कि क्रिप्टोगेम्स की सबसे डेवलप वैरायटी कौन सी है, टेरिडोफाइटा। पहले वैस्कुलर प्लांट बॉडी होते हैं जिसमें जाइलम और फ्लोएम प्रेजेंट होता है, सही बात है। और, और ये लैंड पे मतलब पानी से थोड़ा सा और दूर होते हैं, तो दिस इज द टेरिडोफाइटा। बोलो बात सही है। मतलब देखा जाए तो पहले फर्स्ट वैस्कुलर प्लांट है जो टेरेस्ट्रियल एरिया पे है। आप कहोगे टेरेस्ट्रियल पे तो ये है, बिल्कुल है, मगर इसमें वैस्कुलर बंडल नहीं था, जाइलम और फ्लोएम नहीं थे। ये भाई जाइलम और फ्लोएम लेके आ गया, प्लांट ने अपने आप को और डेवलप किया। रीजन, पानी से डिपेंडेंसी खत्म करनी थी उसको। तो आ जाओ दोस्तों तीसरे पे जिसका नाम है टेरिडोफाइटा।
अब ये जो डायग्राम मैंने आपको बना रखा है ना, बताना क्या ये डायग्राम बड़ा प्यारा है क्या? मतलब मुझे बड़ा अच्छा लगता है ये वाला डायग्राम। मैं डायग्राम देखता हूं ना तो मुझे लगता है थ्योरी, अबे कहाँ है थ्योरी, अबे कहाँ है थ्योरी, मुझे कोई बताओ तो कि थ्योरी कहाँ है। अब वो कहते हैं Harshit sir theory theory theory, देखो ना जरा थ्योरी है क्या इसमें, खुद देख के बता दो क्या मुझे सच में हर्षित सर इसमें थ्योरी है। देखते हैं, आओ बेटा। टेरिडोफाइटा दो टाइप के होते हैं, होमोस्पोरस और हेटेरोस्पोरस। होमोस्पोरस वो होते हैं जिसमें दोनों टाइप के स्पोर होते हैं और हेटेरोस्पोरस वो होते हैं जिसमें दोनों टाइप के स्पोर नहीं होते हैं। मैं डायग्राम से ही थ्योरी क्लियर करूंगा, जरा ध्यान से देखना। देखो ये बेटा है मान लो मेन प्लांट बॉडी, सही है, ध्यान से सुन लेना, आपकी थ्योरी क्लियर हो जाएगी बहुत सारी। ये है दोस्तों main plant body, Harshit sir. Main plant body में यहाँ पे लीफ लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट है, उसके अंदर कुछ बैलून लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट है जिसे हम बोलते हैं स्पोरेंजिया। क्या बोलते हैं? स्पोरेंजिया। अब मेन प्लांट बॉडी है, उसमें क्या होता है, ये जो दिख रहा है स्पोरोफिल है जो लीफ लाइक है, और इसके अंदर ये जो बैलून लाइक स्ट्रक्चर दिख रहे हैं that is called as sporangia. तो मेन प्लांट बॉडी, इसके अंदर स्पोरोफिल, स्पोरोफिल के अंदर क्या हो गया स्पोरेंजिया। मगर याद रखना यहाँ पे मेन प्लांट बॉडी हैप्लॉइड नहीं, कैसी है? डिप्लॉइड, यानी कि गेमेटोफाइटिक नहीं, कैसी है? स्पोरोफाइटिक। अभी तक मेन प्लांट बॉडी हैप्लॉइड यानी कि गेमेटोफाइटिक थी, मगर अब मेन प्लांट बॉडी स्पोरोफाइटिक हो गई। प्लांट ने अपने आप को कहा बहुत हो गया गेमेट गेमेट, अब मैं खुद ही डिप्लॉइड होऊंगा, बन गया बेटा डिप्लॉइड। ठीक है, अब सुनो सेम टू सेम, अब कुछ करना ही नहीं है, बता देना क्या कुछ फर्क आया क्या। जो स्पोरेंजिया है बैलून लाइक स्ट्रक्चर, उसके अंदर क्या बन रहे हैं? स्पोरेंजिया में spore mother cell, spore mother cell ने क्या किया? मियोसिस, और मियोसिस के बाद स्पोर बना दिए जो कैसे थे सारे के सारे हैप्लॉइड। बताओ मैंने कुछ किया क्या, मैंने कुछ किया क्या अभी तक? As it is same to same है दोस्त, जो अभी तक आप पढ़ रहे थे। कहाँ गया डायग्राम, कहाँ गया भाई? ये रहा मुन्ना, ये रहा। As it is same to same, जो आप यहाँ पढ़ रहे थे स्पोर बन गए हैप्लॉइड स्पोर, जो आप यहाँ पढ़ रहे थे स्पोर बन गए haploid spore. As it is same to same मैंने यहाँ पे भी डायग्राम किया, सही बात। मगर वहां पे स्पोर बनने के बाद सीधा नया पेड़ बन जाता है, मगर दोस्तों यहाँ पे नया पेड़ स्पोर से नहीं बन सकता क्योंकि स्पोर तो हैप्लॉइड है, और आपको क्या बनाना है अभी? डिप्लॉइड, यानी कि टू एन टाइप का ऑर्गेनिज्म अभी आपको डेवलप करना है। तो कैसे करोगे? आ जाओ। ये जो स्पोर होगा ये आगे जर्मिनेट करेगा, जर्मिनेट का मतलब डेवलप होगा, और डेवलप होकर एक प्रॉपर स्ट्रक्चर बनाएगा ऐसा, जो है हार्ट शेप स्ट्रक्चर, सही बात। इस हार्ट शेप स्ट्रक्चर में आपको दोनों चीज मिलेगी, मेल पार्ट भी और फीमेल पार्ट भी, बिल्कुल दिख जाएगा, कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। फीमेल सेक्स ऑर्गन भी दिखेगा और मेल सेक्स ऑर्गन भी दिखेगा, सही बात। नीचे वाले को वैसे आप मेल सेक्स ऑर्गन मान सकते हो, ऊपर वाले को फीमेल मान सकते हो। अब सेम टू सेम होगा, फीमेल सेक्स ऑर्गन के अंदर क्या प्रेजेंट होगा? फीमेल सेक्स ऑर्गन में प्रेजेंट होगा एक्सेल, मेल सेक्स ऑर्गन में क्या प्रेजेंट होगा? वो प्रेजेंट होगा एंथ्रोजॉइड यानी कि मेल मेल जो होगा वो देखो ये रहा, मेल किसके अंदर रिलीज हो जाता है? पानी में। पानी में रिलीज होने के बाद कहाँ पे मूव कर जाता है? फीमेल के पास। और फीमेल के पास क्या प्रोसेस हो गया? फर्टिलाइजेशन। फर्टिलाइजेशन के बाद क्या बन गया? जायगोट। और जायगोट के बाद क्या बन गया? एम्ब्रियो। यानी कि आपको डिप्लॉयड बनाना था, वहां पे मैंने कभी भी जायगोट के बाद नया ऑर्गेनिज्म बनाया नहीं। आप ध्यान से देखो, मैंने एम्ब्रियो डेवलप ही नहीं किया, मैंने सीधा जायगोट बनाया, सीधा क्या बनाया? एक्सेल से फ्यूज करके फर्टिलाइजेशन के बाद क्या बनेगा? जायगोट। और सीधा जायगोट से फुट सीटा कैप्सूल यानी कि स्पोरोफाइट डेवलप कर दिया। यानी कि थैलोफाइटा में और ब्रायोफाइटा में आपको कभी भी स्पोरोफाइटिक ऐसे डेवलप करना ही नहीं है। जायगोट के बाद कोई भी एम्ब्रियो एम्ब्रियो डेवलप नहीं होगा थैलोफाइटा और ब्रायोफाइटा में। मगर अभी जो टेरिडोफाइटा पढ़ रहे हैं उसके अंदर आप ध्यान से देखो, फर्टिलाइजेशन में अब अपने एम्ब्रियो भी डेवलप कर दिया बहुत ही आसानी से। बताओ क्या पॉइंट क्लियर है? कुछ भी नहीं है डायग्राम में, बहुत ही आसान डायग्राम है, मगर समझने की शिद्दत चाहिए होती है। As it is same to same theory पढ़ के देख लेना, बता देना मुझे, ठीक है। मैं इंपॉर्टेंट दोस्तों कुछ भी नहीं छोड़ूंगा। एग्जाम्पल की बात जरूर है कि एग्जाम्पल जरूर आप थोड़े से कर सकते हो, मगर इंपॉर्टेंट पॉइंट कुछ नहीं छूटेगा। अगला जो पॉइंट है वो है हेट्रोस्पोरस, यानी कि दो टाइप के होते हैं ना, एक होमोस्पोरस जिसमें मेल और फीमेल दोनों मिल रहे थे आपको एक ही जगह पे, देख लो मेल और फीमेल आपको एक ही बैलून के अंदर मिल रहे थे। मगर ये है दोस्तों हेट्रोस्पोरस, ऊपर की तरफ देखो क्या मिल रहे हैं आपको, ऊपर की तरफ मिल रहे हैं माइक्रो, माइक्रो का मतलब मेल, नीचे की तरफ मेगा, मेगा का मतलब फीमेल। तो मेल और फीमेल यहाँ पे दो अलग अलग मिल रहे हैं, that's why this is called as a heterosporous pteridophyta. सही बात है। अब आ जाओ जरा हेट्रोस्पोरस टेरिडोफाइटा क्या कहता है। Heterosporous pteridophyta same to same, करना कुछ भी अंतर नहीं है। देखो जरा मैं बताना कुछ अलग किया क्या, ये क्या है? माइक्रोस्पोरेंजिया, ठीक है। माइक्रोस्पोरेंजिया में क्या डेवलप होगा? स्पोर मदर सेल, ये रहा। स्पोर मदर सेल में क्या होगा? मियोसिस। मियोसिस के बाद क्या बनेगा? माइक्रोस्पोर, जो सारे के सारे क्या होंगे? हैप्लॉइड, क्योंकि मेन प्लांट बॉडी कैसी है? डिप्लॉइड है, देख सकते हो। Thallophyta, bryophyta main plant body haploid, pteridophyta से मेन प्लांट बॉडी डिप्लॉइड हो जाते हैं। बताओ क्या पॉइंट क्लियर? दिक्कत तो नहीं है, समझ में आ गई ना? मतलब कहानी कितनी आसान है, आप खुद लोग खुद समझ सकते हो। अगला सेम है मेगास्पोर। मेगास्पोर में मेगास्पोर मदर सेल बनेगी, मेगास्पोर मदर सेल में मियोसिस होगा, मियोसिस के बाद स्पोर बनेंगे। ये स्पोर जो होंगे ये एक्सेल होते हैं सारे। अब सीधी सी बात है, इस स्पोर से जो भी एक्सेल बनेंगे, जब उसका मन करेगा बेटा आराम से पहुंचता हुआ कहां तक पहुंच जाएगा? फीमेल के पास, हो गया फर्टिलाइजेशन। मगर ये पॉइंट क्या है? हेट्रोस्पोरस, मेल अलग पे फीमेल अलग पे, हेट्रोस्पोरस। जबकि this is called as a homosporous, male और फीमेल दोनों एक पर ही हैं। तो एनसीईआरटी में दो अलग अलग चीज दे रखी है, होमोस्पोरस और हेट्रोस्पोरस। बोलो क्या पॉइंट क्लियर है? तो दोस्तों हमने तीन चीज पढ़ ली, हमने पढ़ लिया थैलोफाइटा, हमने पढ़ लिया ब्रायोफाइटा, हमने पढ़ लिया टेरिडोफाइटा। तीन चीजें पढ़ ली, थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा और टेरिडोफाइटा। मगर अब हमें एक चीज पढ़नी है जो है फेनेरोगेम्स और डेवलप वैरायटी, और उसमें हम क्या पढ़ेंगे? Gymnosperm.
देखो एंजियोस्पर्म का लाइफ साइकिल अपन यहाँ पे डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि एंजियोस्पर्म का लाइफ साइकिल क्लास ट्वेल्थ में पूरा ही चैप्टर है जो एंजियोस्पर्म है। मगर आप, मैं नहीं चाहता कि, मैं चाहता हूँ चीजों को हम बिल्कुल डिटेल से पढ़े, लाइफ साइकिल तो एटलीस्ट डिटेल से पढ़े। कोई ऐसा डायग्राम लाइफ साइकिल का भी अपन बनाए जो बहुत ही जबरदस्त हो। तो एंजियोस्पर्म का लाइफ साइकिल चाहो तो, क्योंकि फ्लावर वाला लाइफ साइकिल है शायद दिक्कत होगी नहीं, मगर आ जाओ जरा आगे चलते हैं। अगला पॉइंट, अगला पॉइंट है Gymnosperms. Gymnosperms के अंदर क्या क्या चीजें हैं आ जाओ देख लेते हैं। पहली बात, इसमें वेस्कुलर बंडल होते हैं। वेस्कुलर बंडल का मतलब जाइलम और फ्लोएम दोनों होंगे, मगर जाइलम के अंदर इसमें वेसल्स नहीं होगी और फ्लोएम में इसमें सीव ट्यूब कंपेनियन सेल, मतलब इसमें नहीं होती है, कंपेनियन सेल नहीं होती, कंपेनियन सेल एब्सेंट होती है, केवल सीव ट्यूब प्रेजेंट होती है। अगला पॉइंट, यहाँ पे gametophytic phase is highly reduced to the developer sporophytic. Main plant body जो होती है वो स्पोरोफाइटिक होती है, ठीक है। बॉडी मीडियम साइज के प्लांट भी मिलेंगे, ट्री, शर्ब्स और लार्ज साइज के ट्री भी मिलेंगे। यहाँ पे हर्ब्स नहीं आती बस, ठीक है। तो यहाँ पे टॉलेस्ट है जिसका नाम है सिकुआ। बेटा झंडे गाड़ रखे हैं, इसका मतलब NEET के अंदर पूछे जाने वाला क्वेश्चन है ये। मेन प्लांट बॉडी जो होती है स्पोरोफाइटिक होती है, बॉडी बिल्कुल डिफरेंशिएटेड होती है रूट, स्टेम और लीफ में। यहाँ पे दोस्तों सेकेंडरी ग्रोथ हो सकती है क्योंकि इसके अंदर कैम्बियम प्रेजेंट होता है। जिन बच्चों ने शायद मेरे ख्याल से आप लोग अगर ये Mindmap सीरीज देख रहे हो तो आप लोगों को पता होगा कैम्बियम क्या होता है, जो सेकेंडरी ग्रोथ करता है। तुम जब पैदा हुए थे तो पतले पतले थे, तुमने मोमोज खा के अपना पेट बढ़ा लिया तो पेट तुम्हारी सेकेंडरी ग्रोथ है। जब तुम पतले पैदा हुए थे तो प्राइमरी ग्रोथ थी, आराम से हाइट बढ़ रही थी। मगर ये सब कुछ अनाप शनाप खाने के बाद जो हम करते हैं, this is called as a secondary growth. और प्लांट में फालतू की चीजें किससे डेवलप होती है? कैम्बियम। फालतू मतलब एडवांस है ये, फालतू नहीं एडवांस है ये, ठीक है। आ जाओ, रूट तीन टाइप की रूट का सिस्टम मिलता है, टैप रूट, कॉर्लाइड रूट और माइक्रो अराइजर रूट। टैप रूट में रूट कहाँ से अराइज होती है? रेडिकल से। रेडिकल का मतलब जहां से रूट निकलती है वहां से निकलेगी। कॉर्लाइड रूट सिम्बायोटिक रिलेशनशिप होती है नाइट्रोजन फिक्सेशन। नाइट्रोजन फिक्सेशन किससे? ब्लू ग्रीन Algae से। और ब्लू ग्रीन Algae के दो एग्जाम्पल आपको मैंने पढ़ा भी दिए थे, साइनोबैक्टीरिया जिसमें एक था नॉस्टॉक, एक था एनाबीना। अगला सिम्बायोटिक रूप जो कि फंजाई से रिलेशनशिप करती है जिसे हम माइकोराइजा बोलते हैं, और हायर प्लांट की रूट के साथ रिलेशनशिप है और उसका नाम है पाइनस। बोलो क्या नाम है? That name is called as a Pinus. Pinus इसका नाम है, पाइनस। चले आगे, अगली चीज देख लो। स्टेम दो टाइप की होगी, स्टेम में ब्रांच होगी या ब्रांच नहीं होगी। अगर ब्रांच है तो पाइनस और सिड्रस एग्जाम्पल है, और ब्रांच नहीं है तो साइकस है। एक और बहुत अच्छा एग्जाम्पल है जो सच में लिविंग फॉसिल कहा जाता है, ओल्डेस्ट लिविंग फॉसिल यहाँ पे भी, जिसे हम बोलते हैं जिंको बाइलोबा। जिंको बाइलोबा एनसीईआरटी में इसका एक डायग्राम भी दे रखा है। बताओ क्या यहाँ तक पॉइंट क्लियर है? क्या चला जा सकता है आगे? आगे चलते हैं। लीफ तीन टाइप की होती है, एक होती है सिंपल लीफ। बेटा सिंपल लीफ का मतलब क्या होता है? ऐसी लीफ जो कटी फटी नहीं हो, और अगर सिंपल लीफ में कोई भी कटान भी हो तो उसकी मिडरिब तक यानी कि इस वाली लाइन तक नहीं पहुंचनी चाहिए। That is called as a simple leaf. ठीक है, कट भी रही है तो भी बीस तक नहीं पहुंचे।
कंपाउंड लीफ कटांग जो इंसीजन है वो मिडरिब तक पहुंच जाए, देखो रीच कहाँ तक, मिडरिब तक, ठीक है। और तीसरा होता है निडल लाइक लीफ होती है। बेटा निडल लाइक लीफ एक्चुअली आपको पता है क्या काम करती है, रेट ऑफ फोटो वो ट्रांसपिरेशन लॉस ऑफ वाटर कम करती है। क्योंकि आपको पता है Gymnosperms ज़्यादातर आपको ऐसे एरिया में मिलेंगे जहाँ पे टेम्परेचर थोड़ा सा ज़्यादा होगा। अब जहाँ पे टेम्परेचर ज़्यादा वहाँ पे पानी कम, जहाँ पे पानी कम वहाँ पे ट्रांसपिरेशन भी ज़्यादा, क्योंकि बेटा गर्मी ज़्यादा है, ह्यूमिडिटी ज़्यादा है, तो ऐसी कंडीशन में ये निडल लाइक होते हैं। यहाँ पे स्कोटो एक्टिव स्टोमेटा भी होते हैं, ऐसे स्टोमेटा जो गड्ढे में प्रेजेंट होते हैं उसे बोलते हैं स्कोटो एक्टिव स्टोमेटा। मतलब प्लांट अपने आप को खूब मॉडिफाइड कर रहा है, प्लांट कह रहा है भाई साहब आगे तो पानी है ही नहीं, मैं कैसे बचूंगा, तो बचने के तरीके हैं प्लांट के लिए। यहाँ पे प्लांट दो टाइप के होते हैं, मोनोशियस और डायोशियस। मोनोशियस वो होता है जिसमें मेल और फीमेल एक पर ही प्रेजेंट हो, डायोशियस वो जिसमें मेल अलग पे और फीमेल अलग पे प्रेजेंट हो। मोनोशियस का एग्जाम्पल है पाइनस, मोनोशियस का एग्जाम्पल बोलो क्या है, ये है पाइनस और ये है साइकस। तो पाइनस है मोनोशियस का एग्जाम्पल, जबकि साइकस किसका एग्जाम्पल है, डायोशियस का। बोलो बात सही है क्या, आगे आ जाओ दोस्तों। अगला सबसे इंपॉर्टेंट एक और घोच पोच, एक और डायग्राम जो है लाइफ साइकिल, किसका का जो अपन पढ़ रहे हैं, क्या पढ़ रहे हैं अपन, हाँ Gymnosperm का लाइफ साइकिल। बताओ क्या यहाँ तक पॉइंट क्लियर है? Gymnosperm के लाइफ साइकिल की अगर बात करोगे तो देखते हैं मेन प्लांट बॉडी बोलो कैसी दिख रही है आपको, डिप्लॉइड दिख रही है two N, main plant body two N है, बोलो बात सही है। अब रटना कुछ भी नहीं है, एनसीईआरटी पढ़ना यही पूरा लाइफ साइकिल दे रखा होगा, रटना कुछ भी नहीं है। देखो जरा क्या है यहाँ पे, तो सब बनेगा, एम्ब्रियो एम्ब्रियो सब बनेगा। देखो मेल में एक है माइक्रोस्पोरेंजिया, माइक्रो का मतलब होता है मेल और मेगा का मतलब होता है फीमेल। पहले माइक्रो से चलते हैं। इसके अंदर ये कॉम्पैक्टली अरेंज होती है, इसमें मेल कोन या स्टोरोबिली होती है। स्टोरोबिली एक कोन लाइक स्ट्रक्चर होती है, एनसीईआरटी में देखना, एक ऊपर क्लस्टर में कोन लाइक स्ट्रक्चर होती है, that is called as stauroboly. तो यहाँ पे मेल कोन होती है जो कंसिस्ट करती है माइक्रोस्पोरेंजिया। माइक्रोस्पोरेंजिया में माइक्रोस्पोर मदर सेल, सेम कहानी चालू हो गई। ये जो माइक्रोस्पोर मदर सेल है, ये माइक्रोस्पोर मदर सेल में होगा मियोसिस, तो बनेंगे माइक्रोस्पोर। इस माइक्रोस्पोर से मेल गैमेटोफाइट बनेगा, मेल गैमेटोफाइट में बन जाएंगे pollen grain, pollen grain transfer हो जाएंगे फीमेल तक और डेवलप करेंगे पॉलन ट्यूब, यानी कि मेल वाला काम तो हो गया। Same to same as it is, मैंने कुछ भी नहीं किया, सेम है अगर पढ़ोगे तो लगभग सारे वर्ड आप जानते हो। सबसे पहले अगर देखो मेन प्लांट बॉडी डिप्लॉयड है तो पहले बनेंगे माइक्रोस्पोरन, माइक्रोस्पोरोफिल, वही तो माइक्रोस्पोरेंजिया डेवलप होंगे, कॉम्पैक्टली अरेंज होंगे, मेल कोन या स्टोरोबिली हम इसको बोलते हैं। इसके अंदर माइक्रोस्पोरेंजिया होंगे, माइक्रोस्पोरेंजिया में माइक्रोस्पोर मदर सेल होगी, माइक्रोस्पोर मदर सेल में मियोसिस कर दो, मियोसिस के बाद क्या आ जाएंगे माइक्रोस्पोर। ये जो माइक्रोस्पोर होंगे इसके अंदर मेल गैमेट बनेगा, मेल गैमेट बेटा वही है, आराम से ट्रांसफर हो जाएगा फीमेल गैमेट तक पहुंचेगा, पॉलन ट्यूब वॉलन ट्यूब डेवलप करने का काम अब इसका सारा का सारा बहुत आसान है। अगली चीज, अगला आ जाओ फीमेल पे, सेम जैसे मेल किया था एज इट इज फीमेल है, देख लो मैंने कुछ नहीं किया, कॉम्पैक्टली अरेंज है, फीमेल स्टोरोबिली है जिसके अंदर मेगा स्पोरेंजियम है, मेगा स्पोरेंजियम में क्या होगा, मेगास्पोर मदर सेल होगी, मेगास्पोर मदर सेल में क्या हो गया, that is called as a meiosis.
और मियोसिस के बाद मेगास्पोर बन गए, मेगास्पोर से फीमेल गैमेटोफाइट बन गए, जिससे कंसिस्ट हो गया आर्किगोनिया में। आर्किगोनिया में पहुंच गया, यानी कि फीमेल तक पहुंच गया। आर्किगोनिया में क्या प्रेजेंट है? Egg cell. अब जो मेल है बेटा वो कहां तक पहुंच जाएगा? आर्किगोनिया तक। कौन सा प्रोसेस हो गया? फर्टिलाइजेशन। क्या बन गया? जायगोट। जायगोट से क्या बन गया? एम्ब्रियो। बात खत्म। बताओ क्या दिक्कत है क्या? मैंने पहले बोला था इस लेक्चर से जो चीज आप लोग याद नहीं कर सकते ना, वो चीज मैं डायग्राम से खत्म कर दूंगा इस लेक्चर से। डायग्राम बस फोकस करना है इस पे, मैंने कुछ अंतर नहीं किया। मेल याद है तो फीमेल याद हो जाएगा, अगर आपको थैल ब्रायोफाइटा याद है तो आपको टेरिडोफाइटा याद हो जाएगा, ठीक है। थैलोफाइटा के तो अपने पास लाइफ साइकिल ऐसी है ही नहीं, थैलोफाइटा तो नॉर्मल थियोरेटिकल है तो कोई दिक्कत भी नहीं है। अच्छा, थैलोफाइटा में तीन चीज और बता रखिए, आइसोगेमस, एनाइसोगेमस और ऊगेमस। जब मेल और फीमेल गैमेट्स एक जैसे हो तो आइसोगेमस, मेल और फीमेल गैमेट स्ट्रक्चरली डिसिमिलर हो तो एनाइसोगेमस, मेल छोटा और मोटाइल और फीमेल बड़ी और नॉन मोटाइल हो उसे हम बोलते हैं ऊगेमस, ठीक है। आ जाओ, इतना काम हो गया बेटा। इसके बाद एक और चीज आती है जिसे हम बोलते हैं एंजियोस्पर्म। एंजियोस्पर्म में I think आपने कभी भी ये डायग्राम बनाया होगा, मेरे ख्याल से कई बार बनाया होगा, कई बार। मैं तो एक रफ डायग्राम बना रहा हूं, अगर आपने कई बार बनाया होगा, पढ़ा है कभी, सुना है ना, डायग्राम भी देखा होगा बेटा। ये होता है स्टिग्मा, ये होता है स्टाइल, ये होता है ओवरी। शॉर्ट एंड स्वीट लिख देता हूं। ये स्टिग्मा, ये स्टाइल, ये ओवरी, ये सब फीमेल के पार्ट है, ठीक है। ये है एंथर, इसके अंदर पॉलन ग्रेन बनेंगे, और ये है दोस्तों फिलामेंट। ये जो नीचे की तरफ होता है इसे हम बोलते हैं थैलेमस, ठीक है। ये जो होता है इसे हम बोलते हैं सैपल, ग्रीन कलर के होते हैं, जो फ्लावर जब तक खिला नहीं होता ना तब तक फ्लावर को बर्ड की पोजीशन में प्रोटेक्शन देते हैं। और ये जो आपको दिख रहा है ये है पेटल्स। बताओ क्या डायग्राम क्लियर है क्या? पक्का? ये फ्लावर का डायग्राम है। फ्लावर के अंदर दो चीजें होती है, देखो अगर आप ध्यान से सुनोगे तो फ्लावर का समझ में आएगा। यहां से जो एंथर है ना, यहां से पॉलन ग्रेन का ट्रांसफर होता है स्टिग्मा के ऊपर, and that process is called as a pollination. बोलो बात सही है? और पॉलिनेशन के बाद यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है, क्या होती है? एक होता है डबल फर्टिलाइजेशन, एक होता है ट्रिपल फ्यूजन। बस ये दोनों वर्ड आप लोग याद रखना। समझाने वाली बात सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, ये पूरा का पूरा लाइफ साइकिल पढ़ना पड़ेगा, पूरा चैप्टर ही है वो। और एक है ट्रिपल फ्यूजन।
ये दो बस चीजें याद रखना कि यहां पर हमने कभी डिस्कस किया था, डबल फर्टिलाइजेशन और ट्रिपल फ्यूजन, बस ये चीजें याद रखना। क्या होता है पढ़ेंगे अपन आगे, क्योंकि आपको पता होना चाहिए sexual reproduction in flowering plants class twelfth का पूरा का पूरा बड़ा चैप्टर है, और एक बार मेरे ख्याल से आप लोगों ने तो पढ़ ही रखा होगा, देख लेना तो आप कह दोगे हाँ हर्षित सर बात तो आपकी सही है। दोस्त ऊपर ऊपर से उड़ाने का कोई मतलब नहीं है। अब बताने को तो मैं अब आपको बता सकता हूँ पूरा का पूरा कि जो पोलन ग्रेन होता है उस पोलन ग्रेन से एक एक्सेल फ्यूज होती है, तो पहला प्रोसेस तो हो गया जिसे हम बोलते हैं जायगोट का फॉर्मेशन हो गया। मगर दूसरा एक और काम होता है, तो दूसरा पोलन ग्रेन होता है वो सेकेंडरी न्यूक्लियस से फ्यूज हो जाता है और जिससे बनता है थ्री एन। थ्री एन आपको पता होगा जिसे हम एंडोस्पर्म बोलते हैं, बट अभी कुछ नहीं, अभी डबल फर्टिलाइजेशन और ट्रिपल फ्यूजन याद रखना है। बोलो क्या मेरा पॉइंट क्लियर है? हंड्रेड परसेंट। लास्ट में इसी चैप्टर में अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन दे रखा होगा, पुरानी एनसीईआरटी में वो बिल्कुल हट चुका है, आप लोग नहीं पढ़े। हैप्लॉन्टिक, डिप्लॉन्टिक और हैप्लोडिप्लॉन्टिक। बाकी उसमें आप देख लेना, एक में हैप्लॉइड फेज बढ़ी तो हैप्लॉन्टिक, एक में डिप्लॉइड फेज बढ़ी तो डिप्लॉन्टिक, एक में लगभग दोनों की दोनों इक्वल है। This is called as a haplodiplontic life cycle. बताओ क्या पॉइंट क्लियर है क्या? मेरे ख्याल से इस Mindmap में आपको सबसे पहले जो एल्गीज बताया बिल्कुल अच्छे से क्लियर होगा। देन आपको हम मैंने ब्रायोफाइटा में पूरी की पूरी चीज डिस्कस की, जिसमें एक एग्जांपल डिस्कस किया फ्यूनेरिया का, एक एग्जांपल डिस्कस किया Liverworts का। ब्रायोफाइटा के बाद अगली चीज हमारे Pteridophyta के ऊपर होमोस्पोरस, एक ही जगह स्पोर बन रहे हैं होमोस्पोरस, दो अलग अलग जगह स्पोर बन रहे हैं तो हेट्रोस्पोरस हो गया। प्रोसेस पूरा का पूरा सेम ही है। बोलो बात सही है। अगला अगला है Pteridophyta के बाद Gymnosperm. Gymnosperm आप जानते हो, क्वेश्चन आता है सिकुआ, सबसे बड़ा ट्री कौन सा है Gymnosperm का, तो सिकुआ एग्जाम्पल आ जाएगा। ये स्टेम, रूट, लीफ और प्लांट के बारे में बात की गई है थोड़ी सी, और ये है इसका लाइफ साइकिल। बताओ क्या कहते हो? पॉइंट बिल्कुल अच्छे से हंड्रेड परसेंट क्लियर है। देखो बात बड़ी छोटी सी है, मगर बात जो छोटी सी है वो जाएगी, मतलब समझ में बहुत अच्छे से आएगी, मगर दोस्त बैठना पड़ेगा एक बार। आपने अगर एक बार लेक्चर कभी भी पढ़ा हुआ है, नहीं भी पढ़ा हुआ है, और आप पहली बार भी अगर ये देख रहे हो, मगर आपने मेरे से मियोसिस पढ़ा है क्या होता है, उतना तो आपको पता होना चाहिए। एक सेल से चार सेल बनती है, गैमेटोफाइटिक मेन हैप्लॉइड होती है, स्पोरोफाइटिक डिप्लॉइड होती है, नीचे गैमेटोफाइटिक ऊपर स्पोरोफाइटिक, यानी कि स्पोरोफाइटिक डिपेंड ऑन गैमेटोफाइटिक। इतनी ही तो बात बोली है मैंने, और कुछ भी आपसे अलग में नहीं बोला है। बताओ क्या पॉइंट क्लियर है? एग्जाम्पल जरूर आपको याद करने हैं थोड़े से, वो आप याद कर लेना, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। मगर जहां से क्वेश्चन बनते हैं जो सबसे ज्यादा बच्चा कंफ्यूज हो जाता है, that is called as a life cycle. और लाइफ साइकिल अभी आप लोगों के सामने यहां पर मैंने बहुत अच्छे से बता दी है। I think सभी लोगों को बिल्कुल अच्छे से क्लियर होगा, ठीक है। तो दोस्तों आशा करता हूं कि यहां तक लगभग सारे के सारे बच्चों को मेरी सारी की सारी बात बिल्कुल अच्छे से क्लियर है। तो मिलते हैं फिर अपने एक और लेक्चर में। Till then bye bye, take care, thank you so much, have a nice day, take care.